हेलो दोस्तों, welcome to Uttarakhand GK very easy tricks. तो देखिए दोस्तों, आजकल हमने एक सीरीज स्टार्ट करी है अपनी कि कम्युनिटी बॉक्स पर आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं डेली। काफ़ी टाइम से मैं आपसे कम्युनिटी बॉक्स पे क्वेश्चंस पूछ रहा हूँ और आप में से काफ़ी सारे दोस्तों के उसमें रिप्लाई आते हैं कि सर आप आंसर बता दीजिए कीजिए। वैसे तो दोस्तों मैं रात को आठ या नौ बजे के आसपास में डेली जो मैं मॉर्निंग में आप लोगों से प्रश्न पूछता हूँ उसके आंसर्स कमेंट बॉक्स में पिनअप कर देता हूँ। लेकिन कुछ दोस्तों ने कहा कि सर इसके ऊपर वीडियो बना दीजिए, थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन भी दे दीजिएगा। तो उसी के रिगार्डिंगली जितना हमारा प्रीवियसली मैंने आज तक क्वेश्चन पूछ रखे हैं आपसे कम्युनिटी बॉक्स पर, सभी क्वेश्चंस को हम सॉल्व आउट करेंगे डिटेल्स में। तो आप लोग पेन और कॉपी लेके बैठ जाइएगा और आपको इस सीरीज कैसी लग रही है जरूर बताइएगा। और डेली आप मॉर्निंग में दोस्तों कम्युनिटी बॉक्स पर जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्विज टाइप की रहती है, आप उस पर पार्टिसिपेट कर सकते हैं, अपने आंसर्स लगा सकते हैं। और कल से हम डेली मॉर्निंग में दस क्वेश्चंस के आसपास आपसे पूछेंगे और रात को उन्हीं दस क्वेश्चन का सॉल्यूशन आप लोगों को दिया जाएगा। डेली लगभग लगभग मैक्सिममली हफ्ते में दो से तीन दिन हमारी कोशिश रहेगी कि आपको इस टाइप से क्विज कराई जाए और आप लोग उसमें पार्टिसिपेट जरूर करें। देखिए आज मैंने आपसे कुछ प्रश्न पूछे थे, चार या पाँच दिनों से या उससे पहले भी मैंने आपसे काफ़ी सारे प्रश्न पूछे हैं, तो सभी हम आज की इस वीडियो में डिस्कस अप करेंगे। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन था दोस्तों क्या कि पौरवों के ब्रह्मपुर राज्य का केंद्र शासित प्रदेश की पहचान किस राज्य से की गई है? यानी कि जो पौरवों का ब्रह्मपुर राज्य था दोस्तों, उनके केंद्र शासित प्रदेश की पहचान किस राज्य से की गई है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो होगा पर्वताकार राज्य। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। आप लोगों में से काफी सारे लोगों ने सी गैस किया था जो कि गलत है, ठीक है। तो पर्वताकार राज्य दोस्तों क्या है, पौरवों के ब्रह्मपुर राज्य का केंद्र शासित प्रदेश था, ठीक है। अगर पौरवों के ब्रह्मपुर राज्य के बारे में बात करें दोस्तों तो श्री हर्ष के पश्चात मध्य हिमालय हमारा तीन मुख्य भागों में विभाजित हो गया था। एक था हमारा शत्रुघ्न राज्य, दूसरा था ब्रह्मपुर राज्य और तीसरा था गोविषाण राज्य, ठीक है। तो जिसमें जो हमारा दोस्तों ब्रह्मपुर राज्य था वह तीनों राज्यों में सबसे बड़ा विस्तार वाला राज्य था और सबसे बड़ा राज्य भी आप इसे कह सकते हैं। और ब्रह्मपुर नरेश जो कि सोमवंशी पौरव राजा कहलाते थे, उनके केंद्र शासित प्रदेश के रूप में पर्वताकार राज्य को जाना जाता है, ठीक है। तो पर्वताकार राज्य का नाम था पौरवों का ब्रह्मपुर राज्य। और एक बार दोस्तों यूकेपीएससी के द्वारा यह प्रश्न एग्जाम में भी पूछा जा चुका है कि पर्वता को का राज्य का संबंध किससे है, तो ब्रह्मपुर राज्य से है, ठीक है। और अल्मोड़ा के तालेश्वर ताम्रपत्र में हमें इसका वर्णन मिलता है। पौरवों के ब्रह्मपुर राज्य का जो हमारा केंद्र शासित प्रदेश है वो कौन सा था, पर्वताकार राज्य कहलाता था। यानी कि ब्रह्मपुर राज्य ही पौरवों का पर्वता राज्य जो पर्वताकार राज्य कहलाता था। और ये क्वेश्चन, ये सभी मैं चीजें आपको दोस्तों प्राचीन इतिहास वाली वीडियो में बता चुका हूं। अगर हम बात करें वही पौरव वंश की दोस्तों, तो पौरव वंश के कुल देवता कौन थे, वीरलेश्वर स्वामी थे, ठीक है। और पौरव वंश का सबसे प्रतापी राजा कौन था, वह था अग्निवर्मन। अग्निवर्मन इंपोर्टेंट है, याद कर लीजिएगा कि पौरव वंश का सबसे प्रतापी राजा कौन था, अग्निवर्मन था। और कुल देवता कौन थे, वो थे वीरलेश्वर स्वामी, ठीक है, इंपोर्टेंट है। अगला हमारा दूसरा हमने प्रश्न पूछा था आपसे दोस्तों कि मोरध्वज का किला कहाँ स्थित है, जहां खुदाई के दौरान भगवान शिव, नंदी महाराज, शनिदेव, श्री गणेश की मूर्ति और विभिन्न कलाकृतियां युक्त पिल्लर मिले हैं, ठीक है। तो काफी सारे दोस्तों ने दोस्तों कोटद्वार आंसर टिक किया था, जो कि एक हिसाब से सही भी है दोस्तों। बुक्स में काफी सारी उत्तराखंड की बुक्स में मोरध्वज का किला कोटद्वार को दिखाया गया, क्योंकि कोटद्वार का ही प्राचीन नाम के रूप में मोरध्वज को जाना जाता है। इसी के साथ साथ खोद्वार या ग्रास्टीगंज क्षेत्र के रूप में भी कोटद्वार को जाना जाता है। लेकिन अगर अगर हम एक्चुअली बात करें दोस्तों मोरध्वज का किला कहाँ स्थित है, यह स्थित है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं, यानी कि कहाँ स्थित है, उत्तर प्रदेश में दोस्तों स्थित है नजीमाबाद। कहाँ पे? नजीमाबाद, बिजनौर के पास में जगह पड़ती है, वहीं पर स्थित है क्या? मोरध्वज का किला, ठीक है। लेकिन उत्तराखंड की बुक्स में आपको कोटद्वार भी दिया गया। अगर उत्तराखंड के संदर्भ में आपसे पूछेगा कि मोरध्वज का किला कहाँ स्थित है तो वो कोटद्वार ही सही होगा, लेकिन ओवरऑल पूछेगा कोटद्वार आपको वहाँ पर ऑप्शन में नहीं दिया जाएगा, तो आपको उत्तर प्रदेश नजीबाबाद बिजनौर के साथ जाना पड़ेगा। तो मोरध्वज का किला कहाँ है? उत्तर प्रदेश नजीबाबाद बिजनौर, और अगर ये ऑप्शन में नहीं है तो कोटद्वार, ठीक है। वैसे कोटद्वार में नहीं है, कोटद्वार के पास में ही स्थित है। तीसरा हमारा प्रश्न है कि यमुना नदी के तट पर स्थित बड़वाला यज्ञ वेदिका का निर्माण सीलवर्मन ने कराया था। सीलवर्मन द्वारा चार अश्वमेध यज्ञ कराने के प्रमाण भी मिले हैं। सीलवर्मन किस राजवंश से संबंधित थे? ठीक है, और यह प्रश्न एग्जाम में पहले भी पूछा जा चुका है दोस्तों कि किसके द्वारा चार अश्वमेध यज्ञ कराए जाने की पुष्टि मिलती है, तो वो थे सीलवर्मन, ठीक है। तो ये किस राजवंश से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, क्या? वार्षगोन्य राजवंश, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट होगा क्या दोस्तों? वार्षगोन्य राजवंश, ठीक है। अगर हम बात करें कुषाण राजवंश की दोस्तों, तो कुषाणों के पतन के बाद उत्तराखंड में कई नए राजवंश आए, जैसे कि यौधेय राजवंश, कुलिंद परवर्ती कुलिंद, गोत्री वंश के शासक आए, शिव भवानी वंश, कुलूत वंश, गोविषाण के मित्र वंश या वार्षगोन्य राजवंश, ठीक है। तो जो वार्षगोन्य राजवंश था उसका ही एक शासक था कौन दोस्तों? सीलवर्मन, ठीक है, जिसके द्वारा उत्तराखंड में चार, इस क्षेत्र में चार अश्वमेध यज्ञ भी कराए गए थे और बड़वाला या बाड़वाला यज्ञ वेदिका का निर्माण भी कराया गया था, ठीक है। और जो हमारा वार्षगोनी राज्य था इसकी राजधानी कहाँ थी? तो इसकी राजधानी थी कहाँ पे? कालसी, कालसी, ठीक है। जो जौनसार के आसपास का क्षेत्र है वह वार्षगोनी राजवंश के क्षेत्र के रूप में भी उस टाइम पे जाना जाता था, ठीक है। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। अगला हमारा प्रश्न है कि यामुन प्रदेश के यदु राजवंश की राजधानी सिंहपुर की पहचान लाखामंडल प्रशस्ति के अनुसार वर्तमान के किस स्थान से की गई है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आप लोगों का सही है दोस्तों, इसका राइट आंसर है क्या? देहरादून, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। अगर हम बात करें यामुन प्रदेश दोस्तों, यामुन प्रदेश का मतलब है कि यमुना नदी के आसपास का जो क्षेत्र था वह यामुन प्रदेश के नाम से जाना जाता था उस टाइम पे, ठीक है। और यामुन प्रदेश में एक राजवंश था क्या? यादव राजवंश, यादव राजवंश, यादव राजवंश को यदु राजवंश के नाम से जाना जाता था। तो इनकी राजधानी कहाँ पे थी? सिंहपुर। तो सिंहपुर की पहचान लाखामंडल प्रशस्ति के अनुसार वर्तमान के देहरादून के, देहरादून के अंतर्गत दोस्तों लाखामंडल, लाखामंडल जिसका प्राचीन नाम क्या था? मण, मण से की गई है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए देहरादून सही हो जाएगा, वरना लाखामंडल और मण भी इसका सही आंसर होगा। यानी कि जो हमारा प्राचीन समय में सिंहपुर था, ठीक है, वह सिंहपुर वर्तमान में का क्या है? लाखा मंडल है या फिर मण क्षेत्र है, ठीक है। ये आपको जरूर याद रखना है। अगर हम बात करें सिंहपुर के यदु राजवंश या यादव राजवंश के बारे में दोस्तों, तो इस यादव राजवंश के संस्थापक कौन थे? वह थे सेनवर्मन, सेन वर्मन। और ये सब चीजें मैं आपको उत्तराखंड के प्राचीन इतिहास में पढ़ा चुका हूं, आप प्लेलिस्ट पे जाकर वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। आपसे दोस्तों इस प्रकार का प्रश्न भी पूछा जा सकता है कि सिंहपुर राज्य की पहचान किस प्रशस्ति के, मतलब यादवों की राजधानी सिंहपुर की पहचान किस प्रशस्ति के अनुसार की गई है? तो लाखामंडल प्रशस्ति के अनुसार की गई है। ये पॉइंट आपको जरूर याद रखना है। और उत्तर गुप्त काल में मेनली उत्तराखंड में तीन राजवंश हमारे शासन करते थे, यादव राजवंश जिसे यदु राजवंश कहते हैं, सॉरी चार, यादव, नाग, मौखरी और वर्धन वंश, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला हमारा प्रश्न है कि शुद्ध महादेव गोपेश्वर के त्रिशूल लेख को किस लिपि में लिखा गया है? तो शुद्ध महादेव गोपेश्वर के त्रिशूल लेख को दोस्तों किस लिपि में लिखा गया है? दक्षिणी ब्राह्मी लिपि में लिखा गया। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और वहीं दोस्तों एक है दोस्तों हमारा क्या, बाड़ाहाट का त्रिशूल लेख, बाड़ाहाट त्रिशूल लेख किस लिपि में लिखा गया है? तो उसे उत्तर ब्राह्मी लिपि या फिर शंख लिपि में लिखा गया है, ठीक है। तो जो शुद्ध महादेव गोपेश्वर के त्रिशूल लेख को दक्षिणी ब्राह्मी लिपि में लिखा गया है, वहीं अगर हम बात करें बाड़ाहाट के त्रिशूल लेख की तो इसे उत्तर ब्राह्मी लिपि में लिखा गया है, ठीक है। और मेनली नाग राजवंश के अंतर्गत यह त्रिशूल लेख, दो प्रमुख त्रिशूल लेख हमारे आ, उनके जानकारी के एक प्रमुख स्रोत के रूप में भी जाने जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि तुलसीदास द्वारा रचित रामचरितमानस की शैली क्या है, ठीक है। तो तुलसीदास द्वारा रचित रामचरितमानस की शैली है दोस्तों क्या? प्रबंध शैली। तो ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर हम तुलसीदास जी के बारे में बात करें दोस्तों तो तुलसीदास का सबसे प्रसिद्ध काव्य का था रामचरितमानस था, ठीक है। कौन सी भाषा में लिखा गया था? अवधी भाषा में लिखा गया था, जो कि काफी फेमस है और एग्जाम में भी पूछा जाता है, ठीक है। और तुलसीदास जी को ही दोस्तों लोकनायक, कवि शिरोमणि, मानस का हंस या हिंदी के जाति कवि या राम भक्त कवि या भक्तिकाल कवि के रूप में भी जाना जाता है, ठीक है। और सगुण काव्य धारा के में राम भक्ति काव्य के एक प्रतिष्ठित कवि के रूप में भी तुलसीदास जी को ही जाना जाता है। तो वो कवि हम बाद में बात करेंगे, वीडियो लंबी हो जाएगी। तो तुलसीदास द्वारा रचित रामचरितमानस की शैली क्या है? प्रबंध शैली है, ये आपको इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि बाल चित्रण में श्रेष्ठ कवि कौन है, ठीक है। अच्छा प्रश्न है दोस्तों कि बाल चित्रण में श्रेष्ठ कवि कौन है? तो बाल चित्रण में श्रेष्ठ कवि हमारे सूरदास। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब सूरदास भी काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि इनके द्वारा भी काफी सारी रचनाएं की गई हैं और एक भक्तिकालीन कवि के रूप में भी इनको जाना जाता है, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों कृष्ण भक्ति काव्य के ए, का सबसे प्रसिद्ध काव्य जो है सूरसागर, वो भी सूरदास द्वारा ही लिखा गया। तो आपसे इस प्रकार का प्रश्न ही पूछा जाता है कि कृष्ण भक्ति काव्य का सबसे जो प्रसिद्ध काव्य था वह कौन सा था? वह था सूरसागर, ठीक है। इसी के साथ अगर हम बात करें बाल चित्रण के सबसे श्रेष्ठ कवि कौन थे? सूरदास, ठीक है। सूरदास के ही कुछ अन्य नाम है, जैसे कि इन्हें दोस्तों वात्सल्य रस का सम्राट कहा जाता है, अष्टछाप का जहाज कहा जाता है, अष्टछाप का जहाज, ठीक है। और एक बार अष्टछाप से एग्जाम में प्रश्न भी पूछा गया है कि अष्टछाप का संबंध किससे है, तो आठ कवियों से है, लेकिन अष्टछाप का जहाज किसे कहा जाता है? सूरदास जी को कहा जाता है, ठीक है। या फिर अष्टछाप कवियों में सर्वाधिक प्रसिद्धि कवि के रूप में किसे जाना जाता है, तो वो भी सूरदास जी को ही जाना जाता है, ठीक है। और सूर इनकी जो प्रसिद्ध एक रचना है दोस्तों, प्रसिद्ध काव्य कौन सा? सूरसागर है, ठीक है। सूरसागर के साथ साथ ही सूरसावली, साहित्य लहरी, श्रमर गीत, ये भी इनके कुछ अन्य काव्य हैं, ठीक है। और सूरदास के गुरु, ये भी काफी इंपोर्टेंट है। सूरदास के गुरु कौन थे? वो थे वल्लभाचार्य जी, वल्लभाचार्य जी, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है कि रीतिकालीन कवियों का मुख्य विषय क्या था, ठीक है। तो रीतिकालीन जो भी हमारे कवि रहे दोस्तों, उनका मुख्य विषय क्या था? नायिका के रूप सौंदर्य का चित्रण। ये जो उत्तराखंड सब इंस्पेक्टर 2008 में एग्जाम हुआ था दोस्तों, उसका आ, पेपर है, उसका क्वेश्चन है, मतलब कि रीतिकालीन कवि का मुख्य विषय क्या था? वो था नायिका के रूप सौंदर्य का चित्रण, ठीक है। जैसे कि आप लोगों ने पढ़ा होगा, अलग अलग टाइप के कवि होते हैं, हमारे छायावादी कवि होते हैं, आधुनिक कवि होते हैं, प्राचीन कवि होते हैं और बाल बालकालीन कवि होते हैं, अलग अलग प्रकार के कवि होते हैं, ठीक है। तो सभी के अलग अलग विषय होते हैं, छायावादी कवियों का अलग रहता है, ठीक है। तो जो रीतिकालीन कवि थे उनका क्या है? नायिका के सौंदर्य रूप का चित्रण। अगला हमारा प्रश्न है कि प्रकृति के चतुर चितेरे कवि के रूप में किसे जाना जाता है, ठीक है। तो अच्छा प्रश्न है दोस्तों कि प्रकृति के चतुर चितेरे कवि के रूप में जाना जाता है सुमित्रानंदन पंत जी को, ठीक है। सुमित्रानंदन पंत इंपॉर्टेंट है, इनका जन्म दोस्तों 20 मई 1900 को बागेश्वर जिले के कौसानी में हुआ था। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इनकी कुछ अन्य रचनाएं दोस्तों, जैसे कि वीणा, ग्रंथि, पल्लव, गुंजन, ज्योत्सना, उच्छ्वास, ठीक है, और इनका बचपन का नाम था क्या? गुसाई दत्त, गुसाई दत्त या गुसाई पंत या गुसैं, ठीक है, गुसैं इनका कर्म क्षेत्र था, अध्यापक थे दोस्तों, एक कवि थे, इसके साथ साथ लेखक थे, ठीक है। और इनका जो अभी हाल ही में एक प्रश्न इनसे ये भी पूछा गया दोस्तों कि इन्हें इनकी किस रचना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था, तो कला और बूढ़ा चांद, कला और बूढ़ा चांद इनकी प्रसिद्ध रचना है दोस्तों, जिसके लिए इन्हें 1960 में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था। और उत्तराखंड से साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे या प्रथम कवि कौन थे, वह थे हमारे कौन? सुमित्रानंदन पंत जी, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों इन्हें उन्नीस सौ अड़सठ में उन्नीस सौ अड़सठ में चिदम्बरा के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार भी दिया गया था। और ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम उत्तराखंडी कौन थे, वह भी सुमित्रानंदन पंत जी था। किस रचना के लिए? चिदम्बरा रचना के लिए, ठीक है। इसके साथ साथ इनके उपनाम है दोस्तों, इनके इन्हें प्रकृति का सुक, सुकुमार कवि कहा जाता है और प्रकृति के चितेरे कवि कहा जाता है, इन्हें लक्ष्मण कहा जाता है, मुकुल कहा जाता है, मोती कहा जाता है, सुधाकर कहा जाता है, प्रिय कहा जाता है, गोसाई पंत कहा जाता है, नंदन जी कहा जाता है, नयन कहा जाता है, अन्य भी कई सारे इनके नाम है, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है कि राम की शक्ति पूजा के रचनाकार कौन है, ठीक है। तो राम की शक्ति पूजा के रचनाकार है कौन? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी। तो ऑप्शन नंबर 20 का हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो राम की शक्ति पूजा के रचनाकार है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी। इन्हें दोस्तों महाप्राण नाम से भी जाना जाता है, महाप्राण, महाप्राण, ठीक है। तो ये याद रखना है आपको, ठीक है। और इनके कुछ अन्य रचनाएं भी हैं, जैसे इनका एक काव्य तुलसीदास, ये भी पूछा गया काफी बार एग्जाम में कि तुलसीदास काव्य किसका है, ठीक है, तो वो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी का है, ठीक है। इसी के साथ साथ राम की शक्ति पूजा, अनामिका, परिमल, गीतिका और, और इसके साथ साथ कुकुरमुत्ता और भी कई सारी इनकी अन्य रचनाएं हैं, ठीक है। तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला राम की भक्ति पूजा के रचनाकार हैं, ठीक है। और इसी के साथ साथ दोस्तों इन्होंने अनेक पत्रिकाओं में भी काम किया था, जैसे कि समन्वय, शायद मतवाला, सुंधा, गंगा पुस्तक आदि पत्र पत्रिकाओं का इन्होंने संपादन किया था। और इनके बचपन का नाम एक इंपॉर्टेंट है, इनके बचपन का नाम था सुरजू कुमार। क्या? सुरजू कुमार, ये भी आप याद रख लीजिएगा, ठीक है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का। अगला प्रश्न है कि गिल्लू कहानी की लेखिका कौन है, ठीक है। गिल्लू कहानी काफी फेमस है दोस्तों, एग्जाम में प्रश्न भी पूछा गया है, पहले पूछा गया था, ठीक है, कि गिल्लू कहानी की लेखिका कौन है, तो वह है दोस्तों कौन? महादेवी वर्मा जी, ठीक है। महादेवी वर्मा जी गिल्लू नामक कहानी की लेखिका हैं। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। अभी हाल ही में दोस्तों एक और प्रश्न पूछा गया था मन्नू भंडारी से कि आपका बंटी किसका उपन्यास है, तो वो है मन्नू भंडारी का। और गिल्लू कहानी की लेखिका कौन है? महादेवी वर्मा जी। अगर महादेवी वर्मा जी के बारे में बात करें दोस्तों तो इन्हें आधुनिक युग की मीरा कहा जाता है। यह प्रश्न पूछा गया है, आधुनिक युग की मीरा किसे कहा जाता है? महादेवी वर्मा जी को कहा जाता है। इसी के साथ साथ दोस्तों महादेवी वर्मा जी को हिंदी के विशाल मंदिरों की सरस्वती भी कहा जाता है, ठीक है, हिंदी के विशाल मंदिरों की सरस्वती। इनका जन्म उन्नीस सौ सात में हुआ था, लेखिका थी, ये अध्यापिका थी। इनके कुछ रचनाएं थी, जैसे कि एक तो हो गई गिल्लू, निहार, रश्मि, नीरजा, सांदगी, ठीक है, और ठाकुर जी भोले हैं, अतीत के चलचित्र, स्मृति की रेखाएं, मेरा परिवार, अन्य कई सारी इनकी रचनाएं थी, ठीक है। इनकी एक प्रसिद्ध काव्य कृति थी निहार, जो कि इंपॉर्टेंट एग्जाम में भी पहले पूछा जा चुका है, ठीक है। तो इतने पॉइंट इंपॉर्टेंट है। और एक और क्वेश्चन कि महादेवी वर्मा का संग्रहालय कहाँ स्थित है, तो ये स्थित है दोस्तों रामगढ़ में। रामगढ़, रामगढ़ कहाँ पड़ता है? उत्तराखंड में, नैनीताल जनपद में, ठीक है। इसी के साथ साथ एक और क्वेश्चन है इनके रिलेटेडली कि हिंदी साहित्य में रहस्यवाद की प्रवृत्ति का, रहस्यवाद की प्रवृत्ति का भी महादेवी वर्मा जी को ही कहा जाता है। इसके साथ साथ छायावाद के चार स्तंभों में एक भी महादेवी वर्मा जी को माना जाता है और एक है इनके नाम से मीरा मंदिर, मीरा मंदिर या मीरा कुटीर भवन भी कहा जाता है इसे, या मीरा साहित्य संग्रहालय भी कहा जाता है। तो ये कहाँ स्थित है? राम रामगढ़ में स्थित है, ठीक है। और उन्नीस सौ बत्तीस में इन्होंने यह मीरा मंदिर या मीरा कुटीर नामक बंगला भी बनवाया था, ठीक है। ये भी रामगढ़ में स्थित है जहाँ पे इनका संग्रहालय है। तो इतने पॉइंट आपको डायरेक्टली नोट डाउन करने हैं। अगला प्रश्न है, किस आंदोलन से लौटने के बाद ज्योतिराम कांडपाल जी ने देघाट आंदोलन में उद्योग मंदिर की स्थापना करी थी, ठीक है। तो इसके ऑप्शन थोड़ा सा कंफ्यूजिंग थे दोस्तों, काफी सारे दोस्तों का आंसर था सविनय अवज्ञा आंदोलन और काफी का था धरासना कांड आंदोलन। तो दोनों सही है इसके दोस्तों कि किस आंदोलन से लौटने के बाद ज्योतिराम कांडपाल जी ने देघाट अल्मोड़ा में उद्योग मंदिर की स्थापना करी थी, तो धरासना कांड आंदोलन के बाद भी और सविनय अवज्ञा आंदोलन के बाद भी। सविनय अवज्ञा आंदोलन दोस्तों 1930 में स्टार्ट किया गया था, इसी के तहत आयोजित हुई थी क्या दांडी मार्च, ठीक है। 12 मार्च 1930 से लेकर 6 अप्रैल 1930 तक दांडी मार्च आयोजित हुई थी, जिसमें ज्योतिराम कांडपाल जी ने भाग लिया था दोस्तों। उत्तरा टोटल इसमें अड़हत्तर अनुयायी थे, जिसमें से उत्तराखंड से तीन व्यक्ति थे। तीन व्यक्ति कौन कौन थे ये भी प्रश्न पूछा जाता है। एक तो थे ज्योतिराम कांडपाल जी, दूसरे थे भैरव दत्त जोशी जी और तीसरे थे खड़क बहादुर सिंह जी, ठीक है। इन तीनों ने पार्टिसिपेट किया था और नमक आंदोलन में अपना जो दांडी मार्च था उसमें अहम योगदान दिया था। अड़हत्तर अनुयायियों में से तीन अनुयायी उत्तराखंड से संबंधित थे, ठीक है। और 1930 में ये हुआ था। उसी के बाद 1930 में दोस्तों धरासना कांड आंदोलन भी हुआ था और धरासना कांड आंदोलन में शामिल होने वाले एकमात्र उत्तराखंडी कौन थे, वो थे ज्योतिराम कांडपाल जी, ठीक है। उन्नीस में ही हुआ था। उसके बाद उन्नीस सौ इकतीस में ही वापस लौट के आए और उन्नीस सौ इकतीस में ही इन्होंने अल्मोड़ा में उद्योग मंदिर की स्थापना करी, ठीक है। तो यह प्रश्न एग्जाम में प्रश्न पूछा गया कि उद्योग मंदिर की स्थापना किसके द्वारा की गई थी, ज्योतिराम कांडपाल जी के द्वारा की गई थी, कहाँ पे, अल्मोड़ा में, ठीक है। मासी ने चौखुटिया के आसपास क्षेत्र में की गई थी, ठीक है। अगला हमारा बी और डी दोनों राइट हो जाएंगे इसके। अगला प्रश्न है कि गांधी आश्रम कहाँ स्थित है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ सैंतीस में शांतिलाल त्रिवेदी जी ने करी थी, ठीक है। तो ये प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है। गांधी आश्रम कहाँ स्थित है दोस्तों, चनौदा, चनौदा सोमेश्वर अल्मोड़ा में स्थित है क्या गांधी आश्रम, ठीक है। इसकी स्थापना कब हुई थी, उन्नीस सौ सैंतीस में, किसने की थी, शांतिलाल त्रिवेदी जी ने की थी। और उसके बाद दोस्तों एक कुमाऊं में राजनीतिक जागरण का या विदेशियों का बहिष्कार करने का एक प्रमुख केंद्र के रूप में भी जाना जाने लगा था। बाद में इसको अंग्रेजों के द्वारा बैन कर दिया गया था, ठीक है। तो गांधी आश्रम कहाँ है, सोमेश्वर अल्मोड़ा में, ठीक है। स्थापना उन्नीस सौ सैंतीस में शांतिलाल त्रिवेदी जी ने करी थी। अगला प्रश्न है, गांधी जी ने अपनी पुस्तक यंग इंडिया में ईसाई समाज का उत्कृष्ट पुष्प कहकर किसे संबोधित किया है? तो विक्टर मोहन जोशी को गांधी जी ने अपनी पुस्तक यंग इंडिया में ईसाई समाज का उत्कृष्ट पुष्प कहकर संबोधित किया है, ठीक है। विक्टर मोहन जोशी जी, इनका पूरा नाम था विक्टर जोजफ मोहन जोशी जी, जोजफ मोहन जोशी जी इनके पिता थे दोस्तों। इनके पिता वैसे तो हिंदू थे, लेकिन उन्होंने ईसाई धर्म स्वीकार कर लिया था। लेकिन जो हमारे विक्टर मोहन जोशी जी थे, इनको ईसाई धर्म से कोई रुचि नहीं थी, इसलिए इन्होंने अपने नाम के आगे से जोजफ और विक्टर हटा दिया था और इन्हें मोहन जोशी के नाम से अपने आप को पुकारने के लिए कहते थे, ठीक है। अब इनके रिलेटेडली कुछ प्रश्न है। यह एक स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे, इसी के साथ साथ पत्रकार भी थे दोस्तों, कौन, विक्टर मोहन जोशी जी, ठीक है। और इन्होंने इन्हें देशभक्त की उपाधि दी गई थी। क्या देशभक्त, इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि देशभक्त किसका उपनाम है, किसे जाना जाता है देशभक्त नाम से, तो विक्टर मोहन जोशी जी को ही जाना जाता है, ठीक है। और दोस्तों इसी के साथ साथ इन्होंने बागेश्वर में स्वराज्य मंदिर की स्थापना भी करी थी। बागेश्वर में स्वराज्य मंदिर की स्थापना किसने करी थी? विक्टर जोसेफ मोहन जोशी जी ने ही करी थी, जिसका शिलान्यास उन्नीस सौ उनतीस में गांधी जी ने किया था, ठीक है। मतलब जिसका उद्घाटन स्वराज्य मंदिर बागेश्वर का किसने किया था? ये गांधी जी ने किया था। अगला हमारा प्रश्न है कि गांधी जी की कुमाऊं यात्रा पर किसने यह कथन दिया था कि हिमालय से मिलने आया हिमालय, ठीक है। थोड़ा सा दोस्तों अलग सा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, बुक्स में दिया गया है, ठीक है। तो यह स्टेटमेंट दिया था दोस्तों किसने? हिमांशु जोशी जी ने। उन्नीस सौ उनतीस में जब गांधी जी आए थे उत्तराखंड की कुमाऊं की यात्रा पर सर्वप्रथम, तो उसी टाइम पे गांधी जी के लिए कहा था किसने? हिमांशु जोशी जी ने कि हिमालय से मिलने आया हिमालय। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड के किस आंदोलन को रक्तहीन क्रांति की संज्ञा दी जाती है? तो ये तो इजी सा क्वेश्चन है दोस्तों, कुली बेगार आंदोलन को रक्तहीन क्रांति की संज्ञा दी जाती है, ठीक है, क्योंकि बिना गोलीबारी के, बिना किसी का रक्त बहे दोस्तों यह आंदोलन सफल हो गया था। और कुली बेगार प्रथा काफी बड़ी एक प्रथा, कुप्रथा थी, आप इसे कह सकते हैं कि इसमें जो भी गाँव के नॉर्मल व्यक्ति होते थे उनसे अंग्रेज अपना सामान ढुलवाते थे, खाने पीने की वस्तुएं ले जाते थे उनके घर से, बिना पैसे दिए उनसे वस्तुएं ले लेते थे, ठीक है, वही सभी चीजें थी। उस आंदोलन को तोड़ा था किसने? बद्रीदत्त पांडे और उनके साथ कई अनुयायी थे, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे। तेरह से चौदह जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस दोस्तों बागेश्वर में सरयू नदी के किनारे पर जो कुली बेगार आंदोलन के रजिस्टर थे, जिसमें उनके नाम रहते थे कि कौन कौन बेगार करने कब कब जाएगा, वह सभी रजिस्टर उन्होंने वहां पे बहा दिए, ठीक है। तो काफी बड़ा आंदोलन था, इसी कारण इन्हें रक्तहीन क्रांति की संज्ञा भी दी जाती है। और इसी आंदोलन के बाद दोस्तों जो हमारे बद्रीदत्त पांडे, पांडे थे, बद्रीदत्त पांडे जी को कुमाऊं केसरी की उपाधि भी दी गई थी, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है कि गांधी मंदिर कहाँ स्थित है, ठीक है। तो गांधी मंदिर स्थित है दोस्तों कहाँ पे? ताकुला नैनीताल में, ठीक है। इसकी स्थापना की गई थी वैसे मेनली दोस्तों उन्नीस सौ उनतीस में जब गांधी जी आए थे कुमाऊं की यात्रा पर, तो हल्द्वानी के बाद वो आए थे नैनीताल में और नैनीताल में उसी मंदिर में रुके थे, ठीक है। वैसे तो ये गांधी भवन के नाम से भी जाना जाता है, लेकिन बाद में इसे मंदिर का दर्जा दे दिया गया और वर्तमान में इसे गांधी मंदिर के नाम से जाना जाता है, जो कि नैनीताल के ताकुला में स्थित है, ठीक है। एक और ताकुला पड़ता है दोस्तों, ठीक है, वो पड़ता है बागेश्वर जनपद में, ठीक है। एक दूसरा ताकुला पड़ता है बागेश्वर अल्मोड़ा की सीमा पर पड़ता है, ठीक है। लेकिन ये जो ताकुला है ये कहाँ है? नैनीताल जनपद में, ठीक है। ताकुला नैनीताल में भी है और अल्मोड़ा में भी है, ठीक है, अल्मोड़ा बागेश्वर में भी है। अगला हमारा प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को प्रतिवर्ष मनाया जाता है, योग दिवस को सर्वप्रथम किस वर्ष आयोजित किया गया था? अच्छा प्रश्न है दोस्तों, जो प्रीवियसली एग्जाम्स हुए उसमें पूछा भी गया है शायद कि योग दिवस को सर्वप्रथम कब मनाया गया था, तो मनाया गया था 2015 में, ठीक है। 2014 में दोस्तों दिसंबर के आसपास इसका अप्रूवल पास हुआ था और विश्व में सर्वप्रथम अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया था कब? 2015 में। वर्तमान में दोस्तों अभी हमारा छठा योग दिवस मनाया गया कब? 2020 में, जिसकी थीम क्या थी? थीम इंपॉर्टेंट है दोस्तों, घर पर योग परिवार संग योग, घर पर योग परिवार संग योग, ठीक है। ये पॉइंट आपको जरूर याद रखना है, घर पर योग परिवार संग योग, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय में योग का पाठ्यक्रम सर्वप्रथम कब शुरू किया गया था? तो 1984 दोस्तों, गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय पूरे विश्व का सबसे पहला ऐसा विश्वविद्यालय था या स्कूल था आप कह सकते हैं जहां पर सर्वप्रथम योग का पाठ्यक्रम शुरू किया गया था। तो आप सोच सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। तो गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय में योग का पाठ्यक्रम सर्वप्रथम कब शुरू किया गया था? 1984 में किया गया था, ठीक है। उसके बाद अलग अलग उन्नीस सौ चौरासी में यहाँ पे शायद योग का डिप्लोमा शुरू किया गया था, उसके बाद बीए में योग जोड़ा गया, अलग अलग टाइम पे फिर अलग अलग जगह पे जोड़ा गया, ठीक है। इसके बाद कई अन्य जो विश्वविद्यालय थे वहां पर भी योग की शिक्षा शुरू कर दी गई थी, ठीक है।
तो 1984 इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है कि विश्व में योग को विषय के रूप में मान्यता देने वाला प्रथम विश्वविद्यालय कौन सा था? तो विश्व में दोस्तों देखिए योग को एक विषय के रूप में मान्यता देने वाला प्रथम विश्वविद्यालय कौन सा था? वह था गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय। कब? उन्नीस सौ चौरासी से यहाँ पर स्टार्ट हुआ था। अब गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय की स्थापना के बारे में बात करें दोस्तों तो इसकी स्थापना वैसे हुई थी सन उन्नीस सौ में, ठीक है, पंजाब के गुजरानवाला में इसकी स्थापना हुई थी। किसके द्वारा की गई थी? स्वामी श्रद्धानंद जी के द्वारा, स्वामी श्रद्धानंद जी के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। उसके बाद दोस्तों उन्नीस सौ दो में इसे पंजाब से हरिद्वार के कांगड़ी में स्थानांतरित कर दिया गया। उसके बाद उन्नीस सौ चौबीस के आसपास इसे ज्वालापुर और उसके मध्य में ज्वालापुर के आसपास स्थापित कर दिया गया, ठीक है। उन्नीस सौ बासठ में इसे डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा भी दिया गया और हीरक जयंती भी यहाँ पर मनाई गई, ठीक है। ठीक है, तो इतने पॉइंट आपको याद रखने हैं। उन्नीस सौ में स्थापना हुई थी पंजाब के गुजरानवाला में। उत्तराखंड में कांगड़ी में कब स्थापना हुई? उन्नीस सौ दो में, जब वहां से उसका जो कांगड़ी विश्वविद्यालय था उसे उत्तराखंड शिफ्ट कर दिया गया। उसका उन्नीस सौ चौबीस में इसे ज्वालापुर के आसपास में शिफ्ट कर दिया गया, वर्तमान में भी वहीं पर है। और उन्नीस सौ बासठ में इसे डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा दिया गया था, ठीक है। और एकमात्र ऐसा विश्वविद्यालय भी है दोस्तों जहां पर अभी संस्कृत मतलब योग, जहां पर आप कह सकते हैं कि आप अच्छी शिक्षा के साथ साथ एक जो पौराणिक शिक्षा है उसे भी ग्रहण कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा, ठीक है। अगला एक और इंपॉर्टेंट कुछ पॉइंट है दोस्तों हमारे कि दानपुर घाटी कहाँ स्थित है? तो दानपुर घाटी बागेश्वर में स्थित है दोस्तों, यह एग्जाम में प्रश्न पूछा गया है। कमस्यार घाटी कहाँ स्थित है? कमस्यार घाटी भी दोस्तों कांडा बागेश्वर में स्थित है। भद्रकाली शक्तिपीठ एग्जाम में पूछा गया दोस्तों, यह कहाँ स्थित है? यह भी कांडा बागेश्वर में स्थित है। कालिका मंदिर, कालिका कांडा का कालिका मंदिर कांडा में स्थित है, बागेश्वर जनपद में। भद्रकाली गुफा ये भी एग्जाम में पूछा गया कहाँ स्थित है दोस्तों? कांडा बागेश्वर में स्थित है, ठीक है। वहीं धौलीनाग मंदिर ये भी कांडा बागेश्वर में स्थित है। घटपरिया गुरुदेवता मंदिर ये भी कांडा बागेश्वर में स्थित है। पंचौड़ा गुफा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इंपॉर्टेंट पूछी जा सकती है, ये भी कांडा बागेश्वर में ही स्थित है। इसी के साथ साथ सानी उडियार या सनी उडियार जिसे कहा जाता है, ये भी कांडा बागेश्वर में ही स्थित है। और विजयपुर चाय बागान ये भी कांडा बागेश्वर में ही स्थित है। आप यहाँ पे इसकी फोटो देख सकते हैं मंदिरों की, ठीक है। ये है कालिका मंदिर और कमस्यार घाटी कांडा में ही है, जो कि मैंने आपको बता ही दिया है, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है कि प्राचीन काल में मैखंडा नाम से किस क्षेत्र को जाना जाता था, ठीक है। तो रुद्रप्रयाग को दोस्तों प्राचीन काल में मैखंडा मैखंडा नाम से जाना जाता था, ठीक है, मैखंडा क्षेत्र के रूप में, ठीक है। और यहाँ पर पार्वती जी की मूर्तियां भी मिली थी, पार्वती की मूर्तियों के लिए फेमस है क्या? मैखंडा, जो कि कहाँ पड़ता है? रुद्रप्रयाग जनपद में पड़ता है और रुद्रप्रयाग के ही प्राचीन नाम के रूप में भी जाना जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि उत्तरांचल संघर्ष और समाधान किसकी पुस्तक है, ठीक है। तो थोड़ा सा ये प्रश्न आप संशोधित कर लीजिएगा, उत्तराखंड संघर्ष और समाधान होगा, ठीक है खाली। तो ये एक पुस्तक है दोस्तों इसकी भगत सिंह कोश्यारी जी की, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसकी पुस्तक है भगत सिंह कोश्यारी जी की। अगला हमारा प्रश्न है कि जनकताल उत्तराखंड के किस जनपद में स्थित है? तो जनकताल उत्तराखंड के उत्तरकाशी जनपद में स्थित है, इंपोर्टेंट है, ठीक है, जनकताल, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है कि देखिए अगले प्रश्न की बात की कि पहाड़ का पानी और पहाड़ की जवानी पहाड़ के काम नहीं आती, सर्वप्रथम यह कथन किसने दिया था? तो डी डी पंत जी ने दोस्तों, जो कि यूकेडी के प्रथम अध्यक्ष थे, उनके द्वारा यह कथन दिया गया था क्या, पहाड़ का पानी और पहाड़ का जवानी किसी के काम, पहाड़ के ही काम नहीं आती है, क्योंकि देखिए पहाड़ में लोग, पहाड़ का पानी है अलग जगह सप्लाई होता है, बिजली वहाँ से बनती है अलग जगह सप्लाई होती है, ठीक है। इसके साथ साथ पहाड़ के जो लोग हैं, जवान लोग हैं, वह उत्तराखंड से पलायन कर जाते हैं। इसी कारण ये जो स्टेटमेंट दिया गया था सर्वप्रथम डी डी पंत जी के द्वारा कि पहाड़ का पानी और पहाड़ का जवानी पहाड़ के काम नहीं आती है। अभी हाल ही में दोस्तों मोदी जी ने भी ये स्टेटमेंट दिया है, ठीक है। तो मोदी जी ने भी ये स्टेटमेंट दिया, इसी कारण ये क्वेश्चन मैंने बनाया यहाँ पे और बुक्स में भी ये दिया गया है, ठीक है, डी डी पंत जी के बारे में। और डी डी पंत देवीदत्त पंत जी इनका पूरा नाम था दोस्तों, ठीक है। और ये क्या थे, वैज्ञानिक थे, ठीक है। इनके बारे में मैं पहले भी बता चुका हूँ। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड क्रांति दल क्यों पुस्तक के लेखक कौन है? तो उत्तराखंड क्रांति दल क्यों पुस्तक के लेखक है द्वारी द्वारिका प्रसाद उनियाल जी, ठीक है, द्वारिका प्रसाद उनियाल जी उत्तराखंड क्रांति दल क्यों पुस्तक के लेखक हैं, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है, अगला हमारा क्वेश्चन है दोस्तों कि the tribes and caste of north western province and Awadh पुस्तक के लेखक कौन है, ठीक है। तो the tribes and caste of north western province and Awadh पुस्तक के लेखक कौन, विलियम क्रूक, ठीक है। 1896 के आसपास इन्होंने ये पुस्तक लिखी थी, ठीक है। तो याद कर लीजिएगा कि the tribes and caste of north western province and Awadh पुस्तक के लेखक कौन है, विलियम क्रूक है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि मुगलों द्वारा गढ़वाल पर पहला आक्रमण किसके समय हुआ था? तो मुगलों द्वारा गढ़वाल पर पहला आक्रमण किसके समय पे हुआ था दोस्तों? शाहजहां। शाहजहां ने गढ़वाल पर प्रथम आक्रमण किया था, ठीक है। और गढ़वाल में उस टाइम पे शासिका कौन थी दोस्तों? शासिका करती थी कौन? रानी कर्णावती, ठीक है, रानी कर्णावती, ठीक है। और राजा आप उस समय भी कह सकते हैं कौन थे? पृथ्वीपति शाह थे, ठीक है, जो कि कौन थे दोस्तों? वो पृथ्वीपति शाह जो थे वह महीपति शाह के पुत्र थे। काफ़ी कम उम्र थी उनकी, इसी कारण रानी कर्णावती नागकटी रानी नाग उनका राजकाज संभाला था, लेकिन उसी टाइम पे शाहजहां आक्रमण कर देता है गढ़वाल पे, ठीक है। और ये सारी चीज़ें आप पढ़ सकते हैं, उत्तराखंड का इतिहास मैंने डिटेल में पढ़ा रखा है परमार राजवंश में, ठीक है। तो आज की ये वीडियो काफ़ी लंबी होगी दोस्तों, और भी हमारे काफ़ी सारे क्वेश्चन है जिसके बारे में हम कभी बाद में बात करेंगे। और डेली आप कल से मॉर्निंग में हम क्वेश्चन पूछते हैं दोस्तों, दस क्वेश्चन आपसे डेली पूछे जाएंगे, आप उसमें पार्टिसिपेट कीजिएगा, उसके आंसर देने की कोशिश कीजिएगा। और वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें और अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you, thanks for watching video, see you next time, धन्यवाद आपका।